नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel tech YouTube Vinod पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप CSP लेना चाह रहे हैं किसी भी बैंक का, यहाँ पर दो बैंक का जो है CSP फ्री मिल रहा है। एक तो यस बैंक का है और दूसरा फिनो बैंक का। दोनों का आप यहाँ से CSP फ्री में ले सकते हैं। mPOS मशीन से भी आप पैसा निकाल सकेंगे, फिनो बैंक से भी और यस बैंक से भी। तीनों से आप बैलेंस भी चेक कर सकेंगे, बैलेंस निकाल भी सकेंगे। तो इसमें काम कैसे करता है वो भी मैं आपको यहाँ से दिखाऊंगा। इसका सारा डिटेल्स इस वीडियो के अंदर अभी मैं दिखाने वाला हूँ। अगर हमारे चैनल पर आप पहली बार है तो मेरे चैनल्स को जस्ट सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे लाल बटन दबा करके, और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि नई वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। और भी ऑप्शंस हैं, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर Recharge करने का इच्छा है तो आप यहाँ से Recharge कर सकते हैं, बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं, और आधार इनेबल पेमेंट सर्विस जो अभी मैंने दिखाया था, अब यहाँ से पैसा निकाल भी सकते हैं। Pan Card के भी ऑप्शन इसमें आपको मिल जाता है। जो पोर्टल का नाम है वो है डिजिटल, डिजिटल ई मुद्रा, ठीक है। डिजिटल ई मुद्रा से आप पैसा निकाल सकते हैं, जमा कर सकते हैं। और इसका आईडी अगर लेना चाहते हैं तो इसका आईडी लेने के लिए मैं भी वो भी प्रोसेस दिखाऊंगा आपको किस तरह से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना है और आईडी मिलेगा, वो भी फ्री में मिलेगा, आपको एक भी रुपया नहीं लगेगा, ठीक है। और भी ऑप्शन मैं आपको दिखा देता हूँ। चलिए यहाँ से भी दिखा देता हूँ आपको कि ये वर्क कैसे करता है। जैसे मान लीजिए कि किसी का आपको पैसा निकालना है तो बैलेंस विथड्रॉल पे आपको क्लिक करना है, ये चाहिए चाहिए, ठीक है। इसमें से किसी एक पे आपको क्लिक करना है। जैसे मैं यस बैंक का इस पे मैं क्लिक किया हूँ। अब मोबाइल नंबर देना है कस्टमर का और अमाउंट देना है कि कस्टमर कितना रुपया निकालना चाह रहा है। मोबाइल नंबर मैं एक देता हूँ, ठीक है, मोबाइल नंबर दे दिया और अमाउंट मैं दे देता हूँ सौ रुपये जैसे कस्टमर निकालना चाह रहा है। इसको इतना करने के बाद मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ से देख लीजिए ये ऑप्शन आ गया। यहाँ से आपको बैंक सेलेक्ट करना है, प्लस आधार कार्ड देना है कस्टमर का। यहाँ से बैंक सेलेक्ट करना है, यहाँ से आधार कार्ड देना है और प्रोसेस पे क्लिक करना है। तो मैं बैंक सेलेक्ट करता हूँ। बैंक सेलेक्ट करने के लिए बैंक सेलेक्ट पे क्लिक करना है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद आपको कोई सा एक बैंक, जो बैंक में कस्टमर का अकाउंट है वो बैंक सेलेक्ट करेंगे और कस्टमर का यहाँ पर आधार नंबर देंगे। यहाँ से मैं एक आधार नंबर भी दे दिया हूँ, ठीक है। आधार नंबर दे दिया हूँ, मोबाइल नंबर दे दिया हूँ, अमाउंट दे दिया हूँ, बैंक का नाम दे दिया हूँ। यहाँ से इतना करने के बाद आपको यहाँ से डिवाइसेस सेलेक्ट करना है। देख लीजिए ये जो ऑप्शन है सिलेक्ट स्कैनर डिवाइसेस, यहाँ से सिलेक्ट करना है। इसमें से आपका कौन सा डिवाइसेस है वहाँ से सिलेक्ट करेंगे। अब मान लीजिए कि आपका मंत्रा या मोर्फो है तो इसको सिलेक्ट किए, इसके, इसके बाद इसको स्कैन फिंगर पे क्लिक करेंगे। स्कैन फिंगर पे क्लिक करें, यहाँ पे मैं अभी फिंगरप्रिंट इसमें डिवाइसेस में नहीं लगाया हूँ, इसलिए अनेबल टू कैप्चर लिखा गया है। इस तरह से आप जो है बैलेंस निकाल सकते हैं किसी कस्टमर का आप इस प्रोसेस के द्वारा, ठीक है। यही प्रोसेस आपको सेम करना पड़ता है। बैलेंस इंक्वायरी अगर किसी का करना हो तो यहाँ से AEPS के ऑप्शन को क्लिक करेंगे, बैलेंस इंक्वायरी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर कस्टमर का नंबर आपको सही से देना है, ठीक है। यहाँ से मैं कस्टमर का नंबर दे देता हूँ, ये कस्टमर का नंबर मैं दे दिया हूँ। इतना करने के बाद यहाँ से बैंक सेलेक्ट करना है आपको, कौन से बैंक में आपका अकाउंट है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद कस्टमर का आधार नंबर देना है।
आधार नंबर मैं दे दिया हूँ, यहाँ से प्रोसेस कर देता हूँ। तो यहाँ से जो है डिवाइसेस लगाना है और यहाँ से आप स्कैन फिंगर करके कस्टमर का अकाउंट बैलेंस चेक कर सकते हैं। इस तरह से आप जो है बैलेंस इंक्वायरी भी कर सकते हैं, बैलेंस चेक भी कर सकते हैं। चीज़ अगर आपको कंप्यूटर में करना है दोस्तों, इस वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप चले जाएंगे और आपको रजिस्ट्रेशन करने का जो फॉर्म है वो फॉर्म कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। डिजिटल मुद्रा नाम का एक फॉर्म है। इस फॉर्म को आपको पूरा अच्छी तरह से भर लेना है। यहाँ से यहाँ से आप देख सकते हैं, यहाँ से आपको अपना नाम डालना है, शॉप नेम आपका दुकान कहाँ है वो डालना है, दुकान का नाम क्या है। उसके बाद आपको डालना है मोबाइल नंबर, उसके बाद ईमेल आईडी डालना है, फिर ईमेल आईडी कन्फर्म करना है। अकाउंट टाइप में आपको रिटेलर डालना है, यहाँ पे ये देख रहे हैं आपको रिटेलर डालना है। एड्रेस अपना पूरा एड्रेस डालेंगे। पूरा एड्रेस डालने के बाद जिप कोड में अपना जो है पिन कोड डालेंगे। पिन कोड डालने के बाद यहाँ से पैन नंबर देंगे, आधार नंबर देंगे, कन्फर्म आधार नंबर देखिए सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो है ये रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो जाता है। इतना होने के जस्ट बाद आपको एक वेरिफिकेशन कॉल आएगा आपके नंबर पे, जो नंबर इसमें डायल किए होंगे उस नंबर पे वेरिफिकेशन कॉल आएगा। वेरिफिकेशन के बाद आपको मोबाइल पर एसएमएस के द्वारा आईडी और पासवर्ड भेजा जाता है। ठीक है, इतना सारा प्रोसेस इसका रजिस्ट्रेशन करने का, और इस तरह से आप इसका आईडी ले सकते हैं। यही चीज़ अगर आप कंप्यूटर में चलाते हैं तो यहाँ से पार्टनर पे जाएंगे। पार्टनर पर जाने के बाद यहाँ से लॉगिन का एक ऑप्शन मिल जाता है। इस लॉगिन पर क्लिक करके यहाँ से आप लॉगिन कर सकेंगे। चलिए मैं लॉगिन करके दिखाता हूँ। यहाँ से अपना आईडी और पासवर्ड देखिए, इसे लॉगिन कर लेंगे। ठीक है, आप यहाँ से देख सकते हैं, आप अगर अपने वैलेट में जो भी बैलेंस रखे होंगे, मेन वैलेट में जो देखिए इसमें बारह सौ अस्सी रुपये है और पैन वैलेट में दो सौ रुपये है। तो इस तरह से वैलेट में आप देख सकते हैं इतना रुपये है। और, और भी यहाँ से नीचे जाते हैं हम। नीचे जाने के बाद का ऑप्शन यहाँ से देख सकते हैं आप। यहाँ से आप mobile recharge, D T H recharge, PAN card, data card, post paid electricity, gas bill, water bill, insurance और A P S D M T, ये सारे ऑप्शंस आपको वेबसाइट पर भी मिल जाता है। अगर मोबाइल फ़ोन में खोलेंगे और ई पी एस का ऑप्शन चलाएंगे तो ये इसके लिए आपको ऐप चलाना होगा। ऐप का जो अभी मैं आप ऐप का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। इस तरह से है, किसी भी बैंक से आप पैसा निकाल सकते हैं, जमा कर सकते हैं। साथ में mPOS का भी आईडी मिल जा रहा है। साथ ही एक ही आईडी से आपको तीनों ऑप्शन काम करेगा, यस बैंक, फिनो बैंक और mPOS मशीन का। तो ये सारा प्रोसेस था इस डिजिटली मुद्रा का। अगर आप भी इसका आईडी लेना चाहते हैं तो अभी जो मैंने रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसेस बताया, इस प्रोसेस के द्वारा आप अभी जस्ट रजिस्ट्रेशन कर लीजिए और आपको बहुत फास्ट आपको आईडी और पासवर्ड मिल जाएगा। अगर आपको आईडी पासवर्ड नहीं मिलता तो हमारे कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा, हम आपको इसका रिप्लाई देंगे। अगर आपको कोई भी तरह का परेशानी होता है तो आप यहाँ से हमें कमेंट्स तो, तो बताएंगे ही, साथ ही साथ आप इस कंप्लेन के ऑप्शन पर जाके आप कंप्लेन कर सकते हैं, आपको क्विक रिप्लाई मिलेगा और आपको क्या परेशानी है तुरंत आपको सोल्यूशन मिल जाएगा। आपका कंप्लेन का टाइप क्या है वो यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। देख सकते हैं आपको बहुत सारा यहाँ से टाइप है, आपको किस तरह का आपको प्रॉब्लम्स हो रहा है यहाँ से प्रॉब्लम्स यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अपना सब्जेक्ट लिखेंगे, किस विषय में आपको परेशानी हो रही है, और यहाँ पर आप उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पर लिखेंगे और सेंड पर क्लिक करके आप जो है अपना कंप्लेंट्स भेज सकते हैं और आपको तुरंत इसका रिप्लाई मिल जाएगा।
आपको मैं डिजिटल मुद्रा की जो कंटेक्ट नंबर है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ
डिजिटल मुद्रा का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ से आपको मिल जाएगा, ठीक है। इस कॉन्टैक्ट नंबर और मेल आईडी पे मेल भी कर सकते हैं। दो नंबर है, पंचानवे ग्यारह जीरो उनचालीस आठ पैंतीस और अंठानवे अड़तीस उनतीस बावन चालीस, इन दोनों नंबर पे कॉल करके आप हेल्प ले सकते हैं। अगर आईडी लेने में कोई दिक्कत होता है, पेमेंट में कोई दिक्कत होता है, कोई भी तरह का इशू होगा तो इस पर कॉल कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार तो मेरे चैनल को जस्ट सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching this video.